हेलो फ्रेंड्स आपका हमारे चैनल री स्टार्ट में हार्दिक स्वागत है आज हम बात कर रहे हैं सुखा कालो की जो की पंजाब के सुपर सिद्ध गैंस्टर रह चुकी है उनका पूरा नाम सुखबीर सिंग काहलवा, गाओं काहलवा, करतारपुर, जिला जलंदर, जनम स्थान काहलवा, जनम 21 जून, मौत की बात करें तो 21 जनवरी 2015, पिता का नाम सुध दर्शन सिंग, माता का नाम हर जिंदर कोर उसका एक भाई है जिसका नाम था सोना काहलो, और केस की बात करें तो 40 से अधिक केस हैं, केस का ब्यूरा इस तरह है, दो हत्या, साथ इराधा कतल, आठ नूट पार्ट, छेकड नैपिंग, तीन नजाइज कब जा आईए बात करते हैं सुखा काहलो, उर्फ सुखवीर सिंग काहलो, जो की एक दुबला पतला इनसान था लेकिन शातर क्रिमिनल, सुखवीर सिंग उर्फ सुखा काहलो ने अपराध की दुनिया में बेहद जल्दी नाम कमाया, पंजाब, हर्याना, हिसार, राजिस्तान में लूट पार्ट, सुपारी किलिंग, हत्या के प्रयास, हाईवे रॉबरी, हत्या के क्रीब, तीन दर्जन अपराधिक मामलों में संपलिप्त रहा, सुखा काल्वा इतना बेक ओफ वे निडर था कि सरयाम वार्दात करता और फरार हो जाता, सुखा गैंग्स्टर कैसे बना, बात उन दिनों की है, जब सुखा स्कूल में बढ़ता था, सुखा शुरू से ही निडर और दलेर था, सुखा पढ़ाई के साथ साथ खेलों में भी बहुत अच्छा था, उसके मन में अच्छा नागरिक और खिलाडी बनने के साथ साथ एक सपना और भी पल रहा था, वो सी रंजिश के चलते भीड़त हो गई, थाने में केस दर्ज हुआ, जिसमें सुखा का नाम भी शामिल था, पर उस लड़ाई के वक्त सुखा गाउं में था ही नहीं, उस समय सुखा का लो दसनी कक्षा में था, इस घटना ने सुखा को बुरी तरह जिंजोल कर रख दिया, यह पहला और मुख्या कारण सुखा का अपरादिक दुनिया में कदम रखने के लिए, जैसे तैसे वक्त बीटता चला गया, सुखा का विदेश जाने का सपना सपना बन कर रहे गया, घटना के साथ सुखा के सुभाब में बहुत परिवर्तन आया, अढ़ाई के साथ सुख आपको राजी कर लिया, तारीक तै हुई, सुखा की शादी बड़ी धून धाम से हुई, सुखा की पतनी का अस्ट्रेलिया का विजा लग गया, सुखा को भी साथ जाना पड़ा, वहां सुखा की बीवी नोकरी करने लगी, सुखा टैक्सी ड्राइवर बन गया, सुखा के यहां तक आ गई की पतनी से तलाक लेना पड़ा, तलाक लेने के बाद सुखा वापस गाउं लोट आया, सुखा अंदर से पूरी तरह तूट चुका था, इस समय उसकी दोस्ति कुछ अपराधिक छवी वाले लोगों के साथ हुई, सुखा अब बुरे सुखा में तबदील होने लगा, यहीं से हुआ गैंक्स्टर सुखा काहलों का जनम, अब सुखा चोटे मोटे अपराधिक काम करने लगा, सुखा का नाम लवली बाबा के कांड के बाद खुल कर सामने आ गया, सुखा कालवा ने पहली वारदात कुछ साल पहले गाउं लिदडा में ही की थी, आ अपराध की दुनिया का बेताज बादशा बनना चाहता था, हत्या की वारदात के पस्चा सुखा कालवा फरार हुआ और अपराधिक प्रविर्ति वाले लोगों के साथ जुड़ गया, अपराध की दुनिया में कदम रखते ही सुखा कालवा इतना प्रभावित हुआ कि उ प्राद की दुनिया में उसका नाम चमकना चाहिए। इसके पस्चाथ उसने एक के बाद एक वारदाते की। सुखा कालवा इतना फर्तिला और निडर हो सकता है कोई सोच भी नहीं सकता। पहली वारतात के पस्चाथ उसने विभीन गैंस्टर के साथ मिलकर एक नहीं दो नहीं बलकि दरजनों वारदातों को अंजाम दिया। सुखा वे उसके साथियों के खिलाब हिसार, बीकाने, जिलंदर, फतेवर, पंचकुला तथा पंजाब वे अन्य राज्यों में तीन दरजन से अधिक परादिक केस दरजर है। तीवर बुद्धी वाला सुखा कांड करता और गाइब हो जाता। इंस्पेक्टर इंदरजीत के साथ सुखा की कुछ खास दुश्मनी हो गई थी। सुखा काल्वा दिन रात लगातार वारदाते करने के कारण प्लीस के लिए सिर्दर्थ बनता जा रहा था। सुखा काल्वा को पकड़ने के लिए प्लीस भी लगातार जाल बचाने इंस्पेक्टर इंदरजीत सिंग वे ऐसाई शिव कमार ने पकड़ा लेकिन वे भाग गया। लगादार वारदातों और इंस्पेक्टर इंदरजीत की टीम के उसे पकड़ने की आख मिचोली के दुरान सुखा काल्वा का इंस्पेक्टर इंदरजीत के साथ 36 का आंकड़ा हो गया सुख्खा इतना निडर था कि वह वारदात करने के पस्चाथ खुद फोन करता था और वारदात करने वारदात वाले इलाके में घूमता रहता था सुख्खा कालवा और इंस्पेक्टर इंदर जित के बीच रंजिश बेहद बढ़ गई थी इसी भी सुख्खा कालवा इंस्पेक्टर इंदर्जीत पर हमला करने की योजना बनाई यह बात सब को पता है कि सुख्वा का लग्ड सुख्वा का भाखू भी साथ देता था। सुख्वा का प्लीस के साथ कई बार सामना हुआ फारिंग हुई मगर सुख्वा हर बार बचता रहा। इंस्पेक्टर इंदरजीत वैसाई शिव कमार ने जब सुखा को पकड़ा और उसे जलंदर जेल में रखा गया सुखा जलंदर जेल से अक्तूबर 2010 में फरार हो गया इसके बाद फिर सुखा प्लीस के हथे चड़ा और फिर सुखा रोपड से 2012 में भाग निकला एक बार फिर सुखा की राजस्तान प्लीस के साथ मिड़त हुई गोलियां चली सुखा का साथ ही मारा गया लेकिन सुखा फिर बच गया पहले भी खुलासा हो चुका है इंस्पेक्टर इंदर्जित पर हमला करने के लिए वे यूपी से अव्यद एके संतालिस तक खरीदने के लिए चला गया सुखा और उक्त प्लीस अधिकारियों के बीच फोन पर जरूरी जरूर तीखी वारता लाप होती रही और आखिर सुखा को पकड़ा भी इंस्पेक्टर इंदर्जित वे ऐसाई शिव कमार ने इस प्रकार सुखा की और प्लीस की ज़्यादा जमती नहीं थी आतंक का प्रयाए सुखा कालवाने अपरादिक लिंक सिर्फ पंजाब में ही नहीं बलकि हिसार राजस्तान यूपी वे अन्य राजों में भी थी वे जहां से गुजरता लूट या डिकैती की वारदात करता जुलाई 2012 में हिसार में सुखा वे उसके साथियों ने चार किलो सोने वे दो लाख रुपे की लूट को वारदा को अंजाम दिया इसके पस्चा सितंबर महा में जब वारदा ट्रेस हुई तो परादी यामिन ने कुलासा किया कि उसने सुखा को मार कर नहर में फैंक दिया अब यह किसी को ना पता था सुखा कालवा कहां है वे मर गया या बच गया वक्त गुजरता चला गया पलीस को सुखा कालवा की भनक लगी आखिर सुखा बंगाल में मिला सुखा कालवा बेहद जक्मी था उसका इलाज चल रहा था लोगों की नजर से चिप कर वे छे बैच्छे कमरे में रहे रहा था उसकी दाड़ी और बाल बहुत बड़े बढ़ चुके थे पचान करने भी मुश्किल थी उसके बाद उसे फगवाडा लाया गया बाद में नाबा जेल में रखा गया सुखा कालवा को जेल में मिलने वालों की लाइन लगी रहती थी हर दिन कोई ना कोई सुखा को मिलने आता जिसमें उसके ज़्यादा फैन और दोस्थ शामिल थी फैन और दोस्ट सुखा काहलवा के साथ फोटो लेते और फेस्बुक शोसल शाइड पर अपलोड करती एक आद बार सुखा के माबाबी मिलने आई अभी सुखा जेल में हीता की अचानक ख़बर मिली कि सुखा के बड़े भाई सोना काहलो की कपूर्थला जेल में मोत हो गई है जांच में पाया गया कि सोना काहलो काफी समय से विमार था उसकी देगवाल अच्छी तरह से नहीं हुई थी फल सपरू उसकी मोत हो गई सुखा काहलो को भारी प्लीस कस्टेडी में उसके गाउं लाया गया ताकि भीड में सुखा काहलो फरार ना हो जाए अब बात करते हैं सुखा काहलो की मोत की सुखा की सजा पूरी हुने में कुछ समय बाकि था उसके दुश्मनों को यह बात रासना आ रही थी अंत 21 जनवरी 2015 को पेशी से लोटते वक्त सुखा की हत्या कर दी गई पूरा वाक्या इस तरह था गैंग्स्टर सुखा कालो को पंजाब प्लिस की टीम आज नाबा जेल से जलंदर अंडर ट्राइल केडी के साथ अदालत में पेशी के लिए लाई थी जलंदर में अदालत में पेशी भुगतने के पस्चाथ गैंग्स्टर सुखा कालो को नाबा पुरानी सेक्योर्टी जेल की प्लिस टीम जिसमें दो थानेदार तीन हवलदार और दो स्पाही शामल थे वापस नाबा जेल लेकर जा रहे थी तो बीच रास्ते में फगवाडा के गाउं जमालपूर के करीब प्लीस जीब जिसमें गैंग्स्टर सुखा कालो वे अन्या अंडर ट्राइल कैदी बेटा हुआ था को अग्यात गैंग्स्टरों की फिल्मी स्टाइल में पहुँची दो फार चुनर एस यूवी वाहनों ने घेर लिया और उन पर अंदादुन्द फाइरिंग कर दी फाइरिंग के कारन प्लीस जीब के दो टायर पंचर हो गई इसके पस्चात करीब 15 गैंग्स्टरों की टोली जो पिस्टलों डबल बैरल गन आदी घातक अथियारों से लैस थी ने प्लीस जीब के चालक गुर सहेव सिंग वे उसके साथ बैठे प्लीस थानेदार वे प्लीस हवलदारों को पिस्टल की नोक पर लिया और प्लीस अधि सुटर सुटर सुखा कालों पर एक के बाद एक साथ से अधिक फायत दागे मोके पर ही उसकी मौत हो गई सुखा कालों की हत्या करने के पस्चाथ आरोपी गैंक्स्टरों की घटना सल पर मजूद रही बड़ी टोली ने बे खोफी बीच सड़क पुलीस अधिकारियों वे करमचारियों की मुझूदगी में जम कर भंगडा डाला और पुलीस चीप के चालव गुट साहिव सिंग को डंके की चोट पर एलान करते हुए कहा जब उक्त केस की जाच करने पुलीस के आला अधिकारी पहुंचे तो उनको बता दे कि यह हत्या मलोट के गौंडर गैंग ने की है एक गैंग्स्टर ने का सुखा कालों से अपने भाई की हत्या का बदला ले लिया है आखिर सुखा कालों को किस ने और क्यों मारा सुखा कालों को मारने में मुख्या भूंका सुखा के निजी दोस्त हरजिंदर सिंग उर्फविकी गौंडर ने निभाई और उसके साथे गुर्परी सेखो नीटा दियोल प्रेमा लोहुरिया के नाम सामने आई सुखा को मारने का प्लान गुर्परी सेखो के भटे पर एक दिन पहले बनाया गया था दो गाड़ियां चोरी की गी यूपी से अवे तरिके से हथियार लाए गये और अगले दिन इस घटना को इंजाम दे दिया गया जाज से पता चलता है विक्की गॉंडर ने सुखा से अपने दोस्त लवली बाबा के कतल का बदला लिया है आम युवाओं की तरह सुखा कालवा भी फेस्बुक यूजर था वे जेल में हो या कहीं भी अपनी फोटो अपडेट करता रहता था इसके साथ ही वे चाता अपरादियों में उनका नाम का खौफ हो लेकिन उसकी मनुवरिती इस बास से पता चलती है वे खुद चाता था कि उसकी फोटो जादा से जादा कफारों में आए उसकी पब्लिसिटी हो लोग उससे डरें वे उसके नाम का खौफ हो क्या सुखा को पता था उसकी हत्या होनी तैह है शार्प शूटर सुखा कालवा की हत्या के बाद सुखा के माता पिता ने इस बात का खुलासा किया कि वे अपनी हत्या की साजिस से अंजान नहीं था अपनी हर पेशी के बाद वे अपने अमरीका में अपने माबाप से इसको जानकारी देता रहता था सुख्खा के माता पिता ने बताया सुख्खा को पता था कि गौंडर और प्रेमा लोहोरिया उसकी हत्या की योजना बना रही है तो आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कृपया लाइक और कमेंट जरूर करें